नमस्कार। हरियाणा पंचायत चुनाव की कागजी कार्यवाही चल रही है। जी हाँ, हरियाणा पंचायत चुनाव होने की दिशा में नए नए कदम उठाए जा रहे हैं और इसी के अंदर वार्डबंदी का काम चल रहा है, जो 20 मई को इसकी अंतिम सूची प्रकाशित हो जाएगी। धीरे धीरे ही सही पर हरियाणा पंचायत चुनाव होने की दिशा में काम आगे चल रहा है और ये वार्डबंदी का काम शुरू हुआ था जो 20 तारीख को फाइनल सूची इसकी जारी हो जाएगी। इसकी पूरी डिटेल हम आपको बताएँगे, तो ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को दूसरे के साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चल सके कि काम चल रहा है हरियाणा पंचायत चुनाव होने की दिशा में। हरियाणा पंचायत चुनाव धीरे धीरे ही सही पर अपनी दिशा में बढ़ रहे हैं। कोरोना के बढ़ते आतंक के बीच में हरियाणा सरकार अपनी कागजी कार्रवाई पूरी करने में लगी हुई है। जो वार्डबंदी होनी थी उसका कार्य धीरे धीरे चल रहा है और ये मई के लास्ट तक ख़त्म हो जाएगा। हरियाणा में पंचायतों, ब्लॉक समिति और जिला परिषद के लिए वार्डबंदी की प्रक्रिया जारी है और ये काम धीरे धीरे चल रहा है और 20 मई को इसकी अंतिम सूची जारी हो जाएगी। पलवल जिला निर्वाचन अधिकारी एवं उपायुक्त धीरेन्द्र ने बताया कि ग्राम पंचायतों में वार्डबंदी का कार्य सर्कल राजस्व अधिकारी कम तहसीलदार की देखरेख में हरियाणा पंचायती राज नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे के नियम चार पाँच के तहत करवाया जा रहा है और इस कार्यक्रम के संपन्न करवाने के लिए संबंधित एसडीएम को ओवरऑल इंचार्ज बना दिया गया है, जो कि अधिकारियों की गणन सुपरवाइजरों की नियुक्ति करते हुए सरकार की हिदायतों के अनुसार वार्डबंदी का काम पूरा करवाएँगे। वार्डबंदी का काम चल रहा है, शिकायतें मांग ली गई हैं, आपत्तियाँ दर्ज कर ली गई हैं और उनका निपटान शुरू हो गया है। और 11 से 18 मई 2021 तक हरियाणा में पंचायती राज नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे के नियम चार आठ के तहत उपमंडल अधिकारी द्वारा प्राप्त अपीलों के बारे में निर्णय लिया जाएगा तथा 20 मई को अंतिम सूची जो पर पंचायती राज निर्वाचन नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे के तहत है, वो ग्राम पंचायतों की वार्डबंदी की अंतिम सूची 20 मई को आ जाएगी। और इससे पहले 1 से 5 मई तक हरियाणा के पंचायती राज नियमावली के तहत सर्कल राजस्व अधिकारी द्वारा निर्णय लिया जा चुका है। इससे पहले 6 से 10 मई 2021 तक हरियाणा पंचायती राज निर्वाचन नियमावली के तहत सर्कल राजस्व अधिकारी के निर्णय के विरुद्ध उपमंडल अधिकारी के पास भी अपील दायर की जा चुकी है। ये जो भी शिकायतें थी वार्डबंदी से संबंधित, वो सारी शिकायतें दर्ज हो चुकी है और अब इसके ऊपर कार्रवाई शुरू हो चुकी है। और इस कार्रवाई के तुरंत बाद 20 तारीख को 20 मई को लास्ट सूची आ जाएगी और इसके बाद कोई भी शिकायत नहीं ली जाएगी। पंचायती राज चुनाव संस्थाओं के चुनाव 2021 में ही जरूर हो जाने चाहिए। फरवरी 2021 में ही ये इलेक्शन 24 फरवरी से पहले पहले ख़त्म हो जाने चाहिए थे, पर किसान आंदोलन और कोरोना की वजह से नहीं हो पाया। पर अंदर खाते जो कागजी कार्रवाई है वो सरकार कर रही है और इसकी सारी पंचायती की वार्ड जो बंदी है, वार्ड बंदी वो की जा चुकी है और जो भी कार्यक्रम थे इसके ऐतराज भी प्रस्तुत किए जा चुके हैं।
और इसके साथ जैसे ही पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव करवाने का अंदर खाते काम चल रहा है और कार्रवाई चल रही है और जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी हम आपको सबसे पहले बताएंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चल सके कि काम चल रहा है पंचायत चुनाव होने की दिशा में। धन्यवाद।